हलो माइ दियर फ्रेंड मैसेल पुमेजी आदो बैंकिंग केरियर के ओपीसील यूट्यूब चैनल पर आप सभी का स्वागत है दियर फ्रेंड इस वीडियो में बात करेंगे SBI कलर्ब 2020 का जो पिरलम का एकजाम जो हुआ है अभी जो 22 परवरी, 29 परवरी और 1 मार्च को उसके basis पर आपका जो cut-up है वो क्या हो सकता है इस बार statewide आपका cut-up क्या जाएगा इसमें आपको detail में मैं discuss करूँगा और पिछले बार का जो cut-up गया था उसके compression करके हम इसमें discuss कर लेंगे और कुछ ऐसे भी state है जहां से आपने form भरा है 60 से लेकर के 70 के बीच में है तो आप 108 परशेन आपका pre-qualify हो जाएगा और main के लिए आप preparation स्टार्ट कर दीजे कुछ लोग बोलना है कि 72 से लेकर के 80 के बीच में cut-up जाएगा तो इतना cut-up नहीं जाएगा आपको डरने कोई बात नहीं है आपने जो भी आप में से जो student के exam हो गया है आप लोग मुझे comment कर सकते हैं आपका state आपका जो भी attempt रहा है मैं आपको बताऊंगा कि आप main में कितना आपका chances है और जो भी आपने paper आपका जैसे भी गया बस उसको positive लेकर के और main की preparation में अच्छे से लग जाएए क्योंकि पित्ले साल का जो vacancy था पितले यानि vacancy 2019 का और 2020 के vacancy में ज़्यादा फर्क नहीं है तो इस बार cut-up भी ज़्यादा कोई difference नहीं होगा आपको इसलिए बार के जो cut-up होई थी उसके आस पास में आकर आपका cut-up आ रहा है तो आप definitely main का preparation आप start कर दीजिए और आपका selection 3 में जरूर हो जाएगा main के लिए assisted dedication के साथ preparation किजिए friend मैं इसमें आपको important कुछ बाते बताने वाला हूँ इसमें बताता हूँ कि आपका cut-up है वो क्या हो सकता है आप इस state से है तो आप मुझे कमेंट कर सकते हैं कि sir मेरा इतना attempt हुआ है उसके हम साथ से हम आपको उसका reply करेंगे training video काफी important है प्लीज आप मेरे चैनल banking career पर आप नए है तो प्लीज मेरे चैनल banking career को subscribe कर लिजिए और इस video को share भी कर दीजे अपने दोस्तों के साथ जो भी मैंने discussion किया है on the basis अप पिछले बार का cut-up किया था मैंने exam review के अनुसार से जितने सारे exam हुआ था हाँ कुछ और भी student पुछते हैं कि sir इसमें जो जिस shift में थोड़ा सा moderate paper आया था तो उसमें आपका normalization होगा कि नहीं इसमें 420 पिसले पर सीट थी और इस पर 510 सीट है सीट की बड़तरी हुई है इस पार आपका cut-up जो है आपका 73 से लेकर के 74 के बीच में आपका मदप्रदिस का cut-up रहेगा उसके according आपका EWS, OBC, AC और ST का रहेगा इसमें कुछ और जो category है BI, HI, LD and HX को SX को मैंने नहीं लिया है वो आप देख लिए according to आपका previous year cut-up उसी का अनुसार से आपका cut-up जाएगा आप में से जो भी student उस category के हैं तो आप मुझे comment कर सकते हैं मैं आपको personally आपको comment कर रिपलाई करके आपको बताऊंगा कि आपका selection होगा या नहीं होगा क्योंकि आपके cut-up आपके जो एटेम के अनुसार से ही आपका यह होगा और एक्विरिसी आपकी पितनी है वो भी आप ज़रूर मेंसेन आप ज़रूर कर सकते हैं कि राजस्तान की बात करें तो राजस्तान में सीट थोड़ा सा कम हुआ है फंडेट के आस-पास में सीट कम हुआ है तो 71 गया था पिछले बार इस पर 73-74 आपका cut-up जायेगा उतरप्रदिस की बात करें तो 1200 पिछले मदर सीट थी इस पार 8500 के आस-पास में सीट है तो इस प्रिवियस एक सो बती सीट था बेश बंगाल की बात करें तो इस बार पांसो पैसर सीट थी तो 74 के आसपास में बेश मंगाल 75 के आसपास में मैक्सिमम 64 के आसपास में आपका कटब रहेगा महराश्टा का जेनल का एकॉर्डिंट टू EWS और OBC तो सेमी था पिछले बार तो इस बार भी हो सकता है कि सेमी रहे इस बार जो सीट है थोड़ा सा बढ़ा है 865 सीट है पिछले बार 700 सीट है तो जो भी स्टुटेंट अपने म महाराश्टा से तो कुई बात नहीं है आप मेन इन का प्रिपेशनम में लग जाूए और मेन के परिपेशनम के बाद आप Lpt क्ट जाएगा 76 75 के आसपास में देली का कटप जाएगा बिहार की बात करें तो दिए उसके बार एक सो पंदरज सी थी इस पर 230 सीठ है बियार में 76.25 कटप गई थी जैनल की इस बार 77 के आसपास में आपका कटप जाएगा पंजाब पंजाब भी 76.25 फे पंजाब रहा आप अगर पंजाब से फॉर्म भरे हैं तो आपको सेक्ष पास में आ रहे हैं तो आफ बलता के रहे 66 करते हैं पिछले बार के कट अब के 20ग ति और आप पस ही थी और य्ठीण रहे है वाज धोड़ा सा। एक सो नबबे ही है तो वहीं आपका 58-59 के आसपस में cut-up जाएगा सबसे कम यहाँ पर cut-up जा सकती है गुजरात में 65.5 cut-up गई थी और इस पर 410 पिछले बर सीट थी और इस पर 550 seat है तो इस पर आपका cut-up इसी के आसपस में रहेगा 64-65 के आसपस में आपका गुजरात का cut-up रहेगा आपको 64-65 नमबर आ रहे हैं आपको जो भी आपको निगेटिव मार्किंग वह रहे हैं यह कुर इसी के बेसिस पर आपको 65-64 के पासपस में नमबर आ रहे हैं तो आप डेफिनिटली आप आपको थोड़ा सा यह होगा इसी के आसपस में रहेगा नि-74-75 के आसपस में आपका cut-up जा सकता है उसके बाद तामिल अर्णू की बात करें तो 61.25 आपका cut-up गया था पिछले बार का पिछले बार के पिछले बार के कमरीजन में प्रॉक्षमेर सीट सेमी है तो 63-64 के आसपस में आपके तामिल के जो भी स्टुडेंट तामिल अर्णू से फॉर्म भरे है उनको 63-64 के आसपस में आपको नंबर आएंगे तो आप इस पर क्वालिफाई कर जाएंगे और भी कुछ ए स्टेट है उसको देख लेते हैं अंदरपदेश की 74.75 आपकी कटब गई थी इस बार ज्यादा जाएगा क्योंकि यहां पर सीट का डिक्रीजमेंट हुआ है डिक्रीज हुआ है सीट इस पार आपको 77 के आसपस में आपको कटब जाएगा ज्यारखन की बात करें तो 75 पिशने बार की कटब गई थी और इस प मेगालिया की कटब जो 66.75 गई थी तो इस पार आपका जो कटब है मेगालिया का लगबग उसी के आसपस में रहेगा सीट थोड़ा सा इंकरिमेंट हुआ है असाम में 57 था तो इस पार कटब वही 58 59 के आसपस में आकर आसाम से फॉर्म भर रहे हैं तो आपको इतना कर नंब पर आ रहे हैं तो आप 100% क्वालिफाई हो जाएंगे ते लंगाना की बात करें तो इस पार ते लंगाना में सीट थोड़ा सा कम हुए 50 सीट की डिग्री हुई थी 50 बिसले बार जो 425 था और इस पार 375 सीट आई है तो इस पार आपका 70 के आसपस में आपका कटब यहां पर जो इस टेट है करनाट का यहां पर आपको कम कटब देखने को मिल सकता है किरला में आपका कटब हाई जाएगा 75 के आसपस में आपका करेला की कटब जाएगा क्योंकि सीट में वरोतरी हुआ है उरिसा में आपका 73.50 कटब गया था पिछले बार इस बार जो है इस बार कम ज आसपस में आपका कटब जाएगा चंडीगड की बात करें तो इसमें 77.25 पिछले बार कटब गया था इसके आसपस में आपका कटब रहेगा ठीकि जितने सारे जो मैंने कटब का discussion कर रहा हूं on the basis of previous year cut-up और seat का जो भी increment और हुआ है और decree जो भी seat हुआ है उसके अनसार से हम बात कर रहे हैं और exam का level जो भी था उसको अनसार से discussion करके बता रहा हूं आपका जो भी result आएगा जब भी result आपका आएगा तो आप एक बार से आपका जो भी seat रहा है जो भी आप उसके अनसार से आप देख लीजिए और उसमें आप plus minus 2 से लेकर के 3 मास आप कर लीजिए आपका definitely उसी के आसपास में आपका cut-up रहेगा इससे ज्यादा नहीं जाएगा और रांसर प्रदिस में 56 के बेचली बार कटप गई थी तो उसके आसपास में आपका cut-up रहेगा नागलेंड में 52.75 गई थी cut-up तो इस बार भी उसी के आसपास में रहेगा seat में इस बार 60 ज्यादा जाएगा क्योंकि seat में कमी हुए है 40 seat था इस बार 14 ही seat है तो इस बार 60 के आसपास में आपका कटप जाएगा जो भी student नागलन से फॉर्म भरे हैं वह आप देख लीजे गोवा से बात करें मेजोरम से बात करें तुर पूरा के बात करें तो यहां पर जो सब्सक्राइब करें तो आप बिल्कुल परिशान मत हुए साथ नंबर के आसपास में कर आप आ रहे हैं तो आप क्वालिफाइब हो जाएगा और अब त्रेंड मैं आप से रिक्वेस्ट करना हूं कि जो भी आप जिस पी स्टेट से बारें आप पढ़ाई कीजिए और प्र केशन की चे, और अच्छा केsन की जो बहुत के शैर्ट की आप जयी साथ है यहां मास के आज-पास में भी ला लेते हूं तो पचास मास बागी के सब्जेक्ट मिलाने पड़ते हैं तो यह आपका मेजर रूल प्ले करता है जो जीए जीए में आप ज्यादा फोकस कीजिए ओके फ्रेंड थैंक्यू सो मच अगर आप यह वीडियो अच्छा लगा तो आप इसक को लाइक जरू कर दीजिए और दोस्तों के साथ सेयर कर दीजिए और मेरे चैनल बैंकिंग के रियर को जरू सस्क्राइब कर लीजिए ओके फ्रेंड थैंक्यू सो मच वाड़ बले सीव